Hello students, good morning. Welcome to the another video of accountancy. My name is Shubham Pandey and I am your accounts teacher. तो चलिए हम लोग आज शुरू करते हैं अपना अगला वीडियो। तो इस वीडियो में मैं आपको चैप्टर नंबर 1 पढ़ाने जा रहा हूँ। इसके पहले मैंने आप लोगों को, मैंने आप लोगों को चैप्टर नंबर 2 पढ़ाया था, जो कि अपना था बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स। तो बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स मेरा पहले पढ़ाने का, चैप्टर नंबर 2 पहले पढ़ाने का, चैप्टर नंबर 1 पढ़ाने का बाद में ये रीज़न था कि क्योंकि देखिए आपको अकाउंटिंग के टर्म्स पता होने चाहिए, ठीक है। कुछ भी आपको पढ़ने से पहले, अकाउंट्स के बारे में पढ़ने से पहले आपको अकाउंटिंग के टर्म्स पता होने चाहिए, क्योंकि बिना टर्म्स के आप अकाउंटिंग के बारे में समझ ही नहीं पाएंगे। और जो आपका अकाउंटिंग के टर्म्स है वो चैप्टर 2 में एक्सप्लेन किए हुए हैं। और अकाउंटिंग क्या होती है, ये क्या बोलते हैं, अकाउंटिंग का जो इंट्रोडक्शन है वो आपका चैप्टर नंबर 1 में दे रखा है। तो इस ये क्या, इसीलिए मैंने आपको चैप्टर नंबर टू वन टू पहले पढ़ा दिया, क्योंकि देखिए जब तक आप अकाउंटिंग पढ़ेंगे, अकाउंट्स के बारे में आप पढ़ेंगे, तब तक आपको ये टर्म्स, आपको ये, आप तब तक के लिए आपको ये टर्म्स आपके नॉलेज में होने चाहिए, ठीक है। विदाउट इन टर्म्स को नॉलेज में रखिए आप क्या कहते हैं अकाउंट्स के बारे में नहीं पढ़ पाएंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ और चीज़ें बताना चाहूँगा, ठीक है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है अकाउंट्स को पढ़ने के लिए। तो फिर चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि हम अकाउंटिंग करते क्यों हैं, एक इंडिविजुअल अकाउंटिंग करता है क्यों, अकाउंटिंग करने की नीड क्या होती है। तो देखिए, एक आदमी ह्यूमन माइंड में कई तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं, 50 तरीके की चीज़ें एक ह्यूमन माइंड में चलती हैं। उसमें से आपका एक पोर्शन अकाउंटिंग का भी होता है। अकाउंटिंग का मतलब क्या कि आपका ट्रांजैक्शन, क्या क्या चीज़ें, आप क्या क्या आपका लेन देन हुआ, कितना पैसा मिला, कितना पैसा मिलना है, कितना पैसा दे दिया, कितना पैसा देना है। तो ये सारी चीज़ें आपको रिमेंबर हर वक्त नहीं रहेंगी, ठीक है। चलिए आज फॉर एग्जांपल आज का ट्रांजेक्शन है, आज हमें रिमेंबर है, पर आने वाले 10 साल के बाद भी हमें ये रिमेंबर रहेगा, 5 साल के बाद भी रिमेंबर रहेगा, या 1 साल के बाद रिमेंबर रहेगा, या 4 महीने के बाद रिमेंबर रहेगा। नहीं, ये चीज़ें हमें 4 महीने 5 महीने के बाद रिमेंबर नहीं रहेंगी। तो हर ट्रांजेक्शन को रिमेंबर, जो सबसे पहली नीड आती है अकाउंटिंग करने की वो होती है हर ट्रांजेक्शन को रिमेंबर रखने के लिए, ठीक है, हर लेन देन को रिमेंबर रखने के लिए हम क्या करते हैं, अकाउंटिंग करते हैं। अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, हम इसको नोट डाउन कर लेते हैं किसी जगह पे कि इतना ट्रांजेक्शन हमारा एक दिन में परफॉर्म हुआ है या एक आज की डेट में परफॉर्म हुआ है। सेकेंड चीज़ देखिए, एक बिज़नेस में कई सारे सामान होते हैं, मशीन होती है, फर्नीचर होता है, रॉ मटेरियल होता है, और भी कई सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। इन सारी चीज़ों का भी हिसाब रखना होता है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का हिसाब रखने के लिए भी हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग को करते हैं कि हमारे पास कितना सामान है, ठीक है, कितना आने वाला है, कितना आ गया, कितने का हमने पैसा दे दिया, कितने का हमने पैसा नहीं दिया, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का भी हिसाब रखने के लिए हम अकाउंटिंग को करते हैं।
तो ये सारी चीज़ें आपकी क्या करते हैं हम लोग रिमेंबर करने के लिए हम लोग अपनी एक किताब में लिख लेते हैं, ठीक है, एक किताब में लिख लेते हैं। और उस किताब में लिखने के लिए हमारा क्या कहते हैं एक स्पेशल तरीका होता है, उसको हम बोलते हैं जनरल एंट्री। वो जनरल एंट्री जी ई एन वाला जनरल एंट्री नहीं होता, वो होता है J U R N A L E N T R Y, journal entry हम उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये सारे ट्रांजेक्शन, ये बिज़नेस की चीज़ें हम रिमेंबर करने के लिए हम उसको क्या करते हैं, हम उसको एक जगह पे लिख लेते हैं, अपनी बुक्स में हम उसको उठा के नोट कर लेते हैं। और बुक में नोट करने का जो आपका तरीका होता है वो आपका जर्नल एंट्री के फॉर्म में होता है। अभी जर्नल एंट्री क्या होती है, कैसी होती है, मैं आपको आगे बताता हूँ। तो बच्चों आप लोग एक चीज़ और जान लीजिए, जो भी चीज़ें हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, ठीक है, वो आपके फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन होते हैं। फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन का मतलब क्या होता है, ये ऐसे ट्रांजेक्शन होते हैं जो मॉनेटरी टर्म्स में होते हैं, ठीक है। तो अकाउंटिंग करते समय हम केवल उन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हैं जो जो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स होते हैं, ठीक है। जो आपके फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन नहीं होते हम उसकी रिकॉर्डिंग नहीं करते। तो देखिए हमने किया क्या अकाउंटिंग शुरू करने, अकाउंटिंग शुरू करने के लिए हमने क्या किया, हमने जितने भी आपके ट्रांजेक्शन हुए उसको उठा के हमने अपनी बुक्स में लिख लिया। अब बुक्स में किस तरीके से लिख लिया, हमने उसको जर्नल एंट्री के फॉर्म में लिख लिया। अब इस जर्नल एंट्री से हम उठा के एक और बुक में पोस्ट करते हैं, उसको लेजर बोलते हैं, ठीक है। तो ये जर्नल लेजर, ये सारी चीज़ें जो मैं आपको आगे जब न्यूमेरिकल वाला पोर्शन आएगा तो मैं बताऊँगा किस तरीके से करते हैं। तो हम क्या करते हैं अकाउंटिंग में, जो भी आपके ट्रांजेक्शन्स होते हैं उसको बुक्स में नोट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद सुनिए, उसको हम बुक में नोट किस तरीके से करते हैं, हम जर्नल के फॉर्म में नोट करते हैं। उसके बाद देखिए, और उससे क्या होता है ताकि साल के एंड में एक हम रिज़ल्ट निकाल सकें। रिज़ल्ट निकालने का मतलब क्या होता है, हम बता सकें कितने सारे ट्रांजेक्शन हमारे साल के थ्रू में हुए, ट्रांजेक्शन का लेन देन हुआ, जिससे कि हमारा ये प्रॉफिट आया, ये लॉस आया, ठीक है। और इन सारी चीज़ों को हम क्या कर सकें, लोगों को बता सकें। किन लोगों को हमें बताना है, हमारे जो भी क्या कहते हैं बिजनेस के अंदर के लोग हैं, जैसे हमारे इन्वेस्ट, हमारे क्या कहते हैं मैनेजमेंट हो गया, हमारे सीईओ हो गए, हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, हमारे एमडी हो गए, ठीक है, हमारे वर्कर्स भी इंक्लूड हो गए, हमारे एम्प्लॉयज़ भी इंक्लूड हो गए, और या तो आपके बाहर के लोग हो गए, जैसे आपके डेटर्स हो गए, आपके क्रेडिटर्स हो गए, ठीक है, आपके सप्लायर्स हो गए, आपके पोटेंशियल इन्वेस्टर्स हो गए, ये सारे लोग इनको हम बता सकें, ताकि जिसके बेस पे हम अगले साल के लिए पॉलिसी बना सकें। याद रखिएगा, ताकि जिसके बेस पे हम अगले साल के लिए पॉलिसी बना सकें। एक बार आप फिर से देख लीजिए हमने क्या किया। अकाउंटिंग में हम क्या करते हैं, हम जो भी आपके ट्रांजेक्शन्स होते हैं, जितना भी लेन देन होता है, हम उसको एक बुक में रिकॉर्ड कर देते हैं। बुक में रिकॉर्ड करते हैं, हम किस फॉर्म फॉर्म में रिकॉर्ड करते हैं, जर्नल एंट्री के फॉर्म में रिकॉर्ड करते हैं। अब जर्नल एंट्री के फॉर्म में हर एक ट्रांजेक्शन जो भी आपके साल के थ्रू में हो रहा है, जो भी आपके एक साल के अंदर हो रहा है, जो कि फाइनेंशियल नेचर का है, यानी कि जिससे जो पैसे से रिलेटेड है, उसको हम नोट करते हैं, ताकि हम साल के एंड में एक रिजल्ट निकाल सकें। रिजल्ट निकालने का मतलब क्या होता है कि हम बता सकें हमारा इतने सारे ट्रांजेक्शन से इतना हमारा फ़ायदा हुआ, इतना हमारा लॉस हुआ है, ठीक है। हमारे कंपनी का फाइनेंशियल पोजीशन ये है। फाइनेंशियल पोजीशन का मतलब क्या होता है कि एक कंपनी का एसेट्स कितना है, लाइबिलिटीज़ कितना है, कैपिटल कितना है, ठीक है, ये बता सकें। और उसके बाद हम क्या करें, जो भी हमारा रिजल्ट आया वो हम कम्युनिकेट कर सकें, यानी कि हम लोगों को बता सकें। किन लोगों को बता सकें, मैंने आपको पीछे बता दिया, किन लोगों को, बिजनेस के अंदर के लोगों को और बिजनेस के बाहर के लोगों को हम बता सकें, और उस रिजल्ट के बेसिस पे हम आने वाले साल के लिए अपने बिजनेस के लिए डिसीजन ले सकें। एक चीज़ आप लोग हमेशा याद रखिएगा, जो बिजनेस, जो अकाउंटिंग होती है बिजनेस की लैंग्वेज होती है। जो आपकी अकाउंटिंग होती है क्या होती है, ये आपके बिजनेस की लैंग्वेज होती है। ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई है ये अकाउंटिंग का एक छोटा सा प्रोसीजर है, मतलब एक बहुत छोटा सा, बहुत सिंपल सा ये एक प्रोसीजर है, ठीक है।